हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari Job 24 में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं intelligence bureau J I O second tech exam 2023 के admit card के बारे में। जी हाँ friends, I B J I O second tech exam 2023 का जो admit card है वो रिलीज़ कर दिया गया है। तो आज के वीडियो में बात करने वाले कि आपको इसका admit card kaise download करना है अपने मोबाइल से, और साथ ही साथ बात करेंगे कि आपको एग्ज़ाम सेंटर पर क्या-क्या लेकर जाना है। तो ये जानकारी जाने के देखने के लिए वीडियो को पूरा देखेगा ताकि आपको इसका step by step complete process का जानकारी आपको मिल सकेगी। और वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आगे भी आपको ऐसा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। इसके बाद आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है admit card download करने के लिए, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा, इंटेलिजेंसी ब्यूरो आपका यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, इसमें आपको सबसे पहले आपको यहाँ पर देख सकते हैं अपनी यूजर आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है। यदि आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो आपको यहाँ पर फॉरगॉट का ऑप्शन भी दिया गया है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे आपको फॉरगॉट पासवर्ड या चेंज का ऑप्शन भी दिया गया है। जैसे आप फॉरगॉट यूजर पासवर्ड के बटन पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपकी ईमेल आईडी यहाँ पर डालना है, कैप्चर कोड लिखा है इसको यहाँ पर डालेंगे और फॉरगॉट रजिस्ट्रेशन के बटन पर, फॉरगॉट यूजर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपकी रजिस्टर ईमेल आईडी पर मैसेज सेंड कर दिया जाएगा, जहाँ से आप इसका यूजर आईडी पासवर्ड ले सकते हैं। इसके बाद आपको लॉगिन वाले पेज पर आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर यूजर आईडी पासवर्ड डालेंगे, कैप्चर कोड को यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर लॉगिन करते हैं तो इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर जो ऑप्शन देखने को एप्लीकेशन डिटेल्स, admit card का, हेल्प डेस्क का, तो आपको admit card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जिसमें admit card यहाँ पर देख सकते हैं बाईस सेकेंड जुलाई 2023 की डेट में आपका यहाँ पर एग्जाम डेट दिया गया है और इसमें आपको यहाँ पर टाइमिंग भी दी गई है, जो कि एड्रेस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद इसको download करने के लिए admit card का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, आपको इसके बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका admit card download हो जाएगा। download होने के बाद इसको पीडीएफ में ओपन कर लेना है और इसमें आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो नवीनतम फोटो है वही आपको यहाँ पर चिपकाना है। यदि आपके फॉर्म में लगाए थे वो फोटो, जैसे कि यहाँ पर लिखा, यहाँ पर जैसा फोटो है वैसा का वैसा ही फोटो आपको यहाँ पर admit card पर चिपका देना है। यदि ऐसा फोटो नहीं है तो आपको इससे मिलता जुलता नया फोटो ही आपको यहाँ पर लगाना है, पुराना फोटो नहीं लगाना है, ऐसा फोटो लगाना है जो कि इस फोटो से मैच हो जाए। ठीक है, इसके बाद आपको बात करते हैं कि आपको एग्जाम सेंटर पर क्या-क्या लेकर जाना है। एक तो आपका प्रिंटेड जो admit card है, ओरिजिनल admit card आपको लेकर जाना है।
सेकंड डॉक्यूमेंट्स है फोटो आईडी। फोटो आईडी में आपका ओरिजिनल आईडी लेकर जाना है, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, वोटर आईडी हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस और फोटो होता है, वो आईडी आपको लेकर जानी है। इसके बाद दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी आपको यहाँ पर लेकर जाना है। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको यहाँ पर नया वाला ले जाना है, जो कि आपके फॉर्म में लगाए थे उससे संबंधित, उससे मिलता जुलता आपका फ़ोटो होना चाहिए, यानी कि पहचान में आना चाहिए कि ये आपका फ़ोटो ही है। तो ये डिटेल्स आपको यहाँ पर दी गई हैं और बाकी की डिटेल्स यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं कि आपको एग्जाम सेंटर पर क्या क्या नहीं ले जा सकते। फिलहाल आपको इन तीन चीज़ों के अलावा आपको कोई भी डिटेल्स आपको यहाँ पर नहीं ले जानी है, एक पेन जरूर ले जाना है, ठीक है। तो ये थी आपको यहाँ पर intelligence I B O J I second tech exam 2023 का admit card के बारे में मैंने को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन उपलब्ध करवा दी है। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आगे के लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहेगा। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।